आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है दोस्तों। आज हम बात करेंगे आईआरसीटीसी स्टॉक के बारे में। कई सारे आप लोगों के कमेंट्स आए और ये पूछा कि अब आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए, तो क्रमशः हम इस पर विधिवत चर्चा करें। सबसे पहले तो हम यहाँ पे आईआरसीटीसी के स्टॉक प्राइस पे हैं छब्बीस सौ बयासी रुपये। आज दो परसेंट के इसमें तेज़ी है करीब साढ़े ग्यारह बजे। और अगर हम प्राइस चार्ट देखते हैं, यहाँ पे हमने पाँच वर्षों का लगा रखा, हालांकि इसकी लिस्टिंग हुई थी 2019 में, 14 अक्टूबर 2019 में इसकी लिस्टिंग हुई थी, तो करीब अगर देखें 19, 20 और 21 अक्टूबर आ जाएगा, तीन वर्ष पूर्ण हो जाएंगे। और इन तीन वर्षों में अगर हम प्राइस का मूवमेंट देखते हैं चार्ट में, जब से इसकी लिस्टिंग हुई है तीन सौ बीस रुपये की प्राइस पे आईपीओ प्राइस था। उसके पश्चात जो इसकी लिस्टिंग हुई 625 के आसपास, डबल ही हो गया था ऑलमोस्ट कहिए तो। और उसके पश्चात इसने पीछे मुड़ के नहीं देखा। 1950 का हाई बनाने के पश्चात फिर ये आप गिरावट एक देख रहे होंगे, तो करीब 25 मार्च को अगर देखें आठ सौ पंद्रह रुपये का यहाँ पे लो दिख रहा है, उन्नीस सौ पचास रुपये का हाई बनाने के पश्चात। 25 मार्च को वही है जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने घोषणा की थी कि कल से जो है लॉकडाउन लग रहा है पंद्रह दिनों के लिए, तो ट्रेनें और सब कुछ बंद हो गई थी, तो ये स्टॉक भी काफ़ी तेज़ी से गिरा था। और गिरने के पश्चात फिर आप देखेंगे कि ये ऊपर ही उठता गया है। हालांकि अगर देखें पेंडेमिक में तो इस रेलवे का कामकाज बुरी तरह प्रभावित हुआ, जो कि एक मोनोपोली वाला बिजनेस अगर कह लें कुछ प्रोडक्ट्स में, मान लीजिए कि जैसे कैसे होता है कि अगर आप टिकट कराएंगे ट्रेन्स की तो आप इसके थ्रू ही कराएंगे आईआरसीटीसी। आप कुछ भी ट्रेन में खाने पीने का अगर कैटरिंग का कुछ सामान मंगाते हैं तो यही सर्व करते हैं। जो रेल नीर है, पानी पीने का पदार्थ, वो भी जो है यही उपलब्ध कराते हैं। तो इन व्यवसायों में थोड़ा सा इनका एकाधिकार है, इस वजह से इस कंपनी को ये खास बनाती हैं कुछ चीज़ें। तो इसी वजह से अगर देखें अन्य जो रेलवे की कंपनीज़ हैं उनके मुकाबले आईआरसीटीसी को जो बाज़ार है, जो निवेशक है, चाहे छोटे हों चाहे बड़े हों, इसको ज़्यादा वैल्यू दी जा रही है, इसको ज़्यादा भाव दिया जा रहा है, जबकि अभी उसके हिसाब से इसकी कोई कमाई ज़्यादा नहीं है। और ये व्यवसाय ऐसे है कि जैसे मैं अगर आपको कहूँ किसी बिज़नेस को अगर हमें समझना हो कि एक तकल्लुफ़ वाला बिज़नेस होता है, मान लीजिए कोई एफएमसीजी कंपनी या कोई अन्य कंपनी है या कोई दूसरे सेक्टर की कंपनी है जो बहुत सारा रॉ मटेरियल लेके उसको फिर प्रोसेस करके कोई चीज़ बना के उसको मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट करके बेचती है, बजाय उसके अगर ऑनलाइन टिकटिंग एक पोर्टल है जिसके थ्रू आप अगर टिकट चाहते हैं, कहीं जाना चाहते हैं या कोई टूर एंड ट्रेवल पैकेजेस लेना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन इसके थ्रू टिकट बुक करते हैं, तो इनको अपना कमीशन मिल जाता है और भी जो सर्विसेज है उनके द्वारा इनको इनकम होती है। तो सर्विस इंडस्ट्रीज़ में अगर देखें तो इस प्रकार के जो एक्सपेंसेस होते हैं थोड़ा सा कम हो जाते हैं। एक लिमिटेड एम्प्लॉय के साथ, एक लिमिटेड संसाधनों के साथ ये बिजनेस चलता रहता है। तो एक वर्ष के अंतराल में अगर देखें तो 93% यानी कि 100% मान के चलिए कि करीब करीब रिटर्न मिल रहे हैं और छः महीने में करीब 60% के आसपास के रिटर्न मिल रहे हैं। जबकि पी रेशियो यानी कि जो प्राइस है, स्टॉक प्राइस है, जो इसकी अर्निंग है, उसको अगर डिवाइड करेंगे तो 155 जो कि वेरी वेरी एक्सपेंसिव। जो प्राइस टू बुक रेशियो है, यानी कि जो कंपनी की वर्थ है पर शेयर, उससे स्टॉक प्राइस 30 टाइम यानी 29.25 टाइम्स चल रहा है। और डिलीवरेबल भी अगर देखते हैं 24 प्रतिशत के आसपास है और डिविडेंड भी पे करता है। जो वर्तमान प्राइस के हिसाब से यील्ड निकल के आ रहा है 0.19 प्रतिशत। दस रुपये की फेस वैल्यू है, जो कि अब हो जाएगी दो की फेस वैल्यू, क्योंकि 12 अगस्त को यहाँ पे अनुमोदन हो चुका है। हम आगे बताएं किस प्रकार से आपके शेयर्स बढ़ेंगे। तो क्वार्टर के नंबर देखने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि इतने कम क्यों आ रहे हैं। उसका रीज़न है कि ट्रेनें अब जाके शुरू हो रही हैं, जिस प्रकार से वैक्सीनेशन हो रहा है, जिस प्रकार से कोविड के केसेस कम हो रहे हैं, लोग आना जाना शुरू कर रहे हैं, तो अब जो है धीरे धीरे इनकी इनकम फिर से या सेल्स बढ़ेगी, फिर प्रॉफिट बढ़ेगा। अगर देखते हैं दिसंबर 2018 के क्वार्टर में, फिर देखिए मार्च 19 के क्वार्टर में, फिर जून 19 में, तो इस तरीके से देखते देखते अगर हम पिछले वर्ष के क्वार्टर में देखें, जून 2020 में सबसे कम सेल्स हुई थी 131 करोड़ की, जो कि अगर देखें मार्च एंड, अप्रैल, मई, जून तीनों महीने जो है संभवतः बंद ही था टोटल। तो उस वजह से इनका यहाँ पे प्रॉफिट भी अगर नीचे आके देखते हैं नेट प्रॉफिट, तो लॉस दिखाया है 25 करोड़ का नेगेटिव में। तो इस बार का क्वार्टर पिछले वर्ष के मुकाबले अगर देखें तो ठीक ठाक है, 250 करोड़ बढ़ के आया है, जबकि ये द्वितीय अगर देखें कोविड वेव था और मुनाफा भी 83 करोड़ का निकल के आया है। तो बाजार को सब मालूम है कि ये क्यों ट्रेनें प्रभावित हुई हैं, क्यों ये कंपनी प्रभावित हो रही है। तो अगर हम क्वार्टर दर क्वार्टर कंपैरिजन करते हैं तो जाहिर सी बात है सेल्स, सेल्स गिरा हुआ है। और नेट प्रॉफिट देखते हैं जहाँ पिछले क्वार्टर में था 104 करोड़, उससे भी कम होके आया है 83 करोड़ का, ठीक है, क्योंकि कुछ ट्रेनें बंद की गई थी। इस वजह से अगर आप देखें कंपाउंडेड जो सेल्स ग्रोथ निकल के आ रही है 5 वर्ष 3 वर्ष की, तो लगातार नेगेटिव यहाँ पे दिखा रहे हैं। कंपाउंडेड जो प्रॉफिट ग्रोथ रहा है वो भी ख़त्म हो गया है, क्योंकि, क्योंकि इतना ज़्यादा दुष्प्रभाव पड़ा है इस कंपनी पे। तो प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ यहाँ पे आपको गिरावट देखी गई है, परंतु स्टॉक प्राइस से ये जियान नहीं रुक रहा है। आप देखेंगे तो एक वर्ष में हमने दिखाया 100% के आसपास, 90% से ज़्यादा के। रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं 5 वर्षों का तो 28% निकल के आ रहा है। तो धीरे धीरे नंबर्स भी बढ़ेंगे, इसीलिए इस कंपनी में लोगों को भरोसा है। समय समय पे सरकार के माध्यम से जैसे ऑफर फॉर सेल आया था तो उस समय भी उन्होंने कई हो-, काफ़ी होल्डिंग कम की थी। और अभी अगर हम देखते हैं तो इस कंपनी के जो 25 करोड़ शेयर्स हैं, यानी कि 10 की फेस वैल्यू के पश्चात जब 2 की फेस वैल्यू में स्प्लिट हो जाएंगे तो 1 अरब 25 करोड़ शेयर्स हो जाएंगे, और जिसमें से करीब 67.40% गवर्नमेंट के पास है इसकी होल्डिंग। तो गवर्नमेंट का यही मकसद है कि आने वाले समय में चूंकि छोटी प्राइस का जब हो जाएगा, 5 टाइम स्प्लिट हो जाएगा, तो उसी के अकॉर्डिंग स्टॉक प्राइस भी जो है स्प्लिट हो जाएगा, उसके टुकड़े हो जाएंगे। मैं एग्जांपल के लिए बताना चाहूँगा, बहुत सारे लोगों को शायद ना पता हो, वैल्यू वही रहेगी, सिर्फ 10 से 2 की फेस वैल्यू पे, यानी कि अगर उदाहरण के लिए मैं कहूँ कि 1000 के नोट है मान लीजिए, आपसे हज़ार के नोट लेके आपको दो दो सौ के पाँच नोट दे दिए जाएं तो वैल्यू इसकी वही रहेगी, एक ही हज़ार रुपये निकल के आएगी, है ना। तो ठीक ऐसा ही रहेगा। इस तरीके से पाँच गुना शेयर्स हो जाएंगे। जिसके पास जो भी क्वांटिटी है, मान लीजिए आपके पास दस शेयर्स हैं तो आपके पास पचास शेयर्स हो जाएंगे, ठीक है। तो अभी इसमें समय लग जाएगा, समय इसलिए लग जाएगा क्योंकि रेल मंत्रालय का प्लस जो इन्वेस्टर्स हैं उनके सारे अप्रूवल का जो ये प्रोसेस है इसमें थोड़ा समय लग जाएगा। हो सकता है कि तब तक इसको आप देख ही रहे हैं दिन ब दिन भाग ही रहा है, तो हो सकता है तीन हज़ार तक पहुंच जाए। लेकिन हाँ, रिस्क क्या हो सकता है कि जो लोग ये सोच रहे हैं कि हम अभी ख़रीद के तीन हज़ार के लेवल पे बेच दें, या हो सकता है कि हम स्प्लिट होने के बाद तब बेच दें, कुछ कारण हैं जिनकी वजह से स्टॉक प्राइस भाग रहा है। एक तो स्प्लिट की वजह से, दूसरा जो चीज़ें अनलॉक हो रही हैं, लोग ट्रेवल करना शुरू कर रहे हैं, इनके ट्रेन्स जो टूरिज़्म की हैं वो भी चल रही हैं, खासकर IRCTC की तरफ से, तो इस वजह से ये स्टॉक भाग रहा है। लेकिन फ़िलहाल अभी एक दो क्वार्टर हो सकता है तकल्लुफ़ भरा रहे, उसके बावजूद भी अगर स्टॉक प्राइस भागता ही जा रहा है, भागता ही जा रहा है, तो कभी भी प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो सकती है। तो उस समय कहीं आप उसका शिकार ना हो जाएं गिरावट का, कि आपने ले लिया महंगे लेवल पे और आप फंस गए, या फिर आप स्प्लिट के लिए ले रहे होंगे कि मेरे को बहुत सारी क्वांटिटी मिल जाएगी। तो स्प्लिट होने के बाद भी एक मानसिकता होती है निवेशकों की, जैसे कि अगर मैं एग्जांपल के लिए कहूँ कि मान लीजिए मेरे पास दस शेयर हैं और मेरा बेचने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन स्प्लिट होने के बाद मेरे पास पचास शेयर हो गए, मुझे लगा यार कुछ पैसा बेच के चलो कहीं और निवेश कर देते हैं, तो हो सकता है उस समय बिकवाली हो, कुछ शेयर्स लोग बेचें, तो ये मानसिकता भी हो सकती है। तो उस समय हो सकता है कि थोड़ा गिरावट भी देखी जाए। तो इस स्टॉक में मैं यही कहूँगा कि जैसे मैं पहले से कहता आया हूँ कि इस ट्रेन में लोग वही चढ़ें जिनको लास्ट डेस्टिनेशन तक जाना हो, मतलब एक लंबे समय के लिए इस कंपनी को लेके भूल जाइए। जैसा कि हमने पास्ट के कुछ चार्ट दिखाया आपको कि बहुत बड़ी न्यूज़ पैंडेमिक की वजह से तो ही इसमें भयानक गिरावट आई है, अदरवाइज़ ये ऊपर ही भागता जा रहा है और डिविडेंड भी देता है। और आगे आने वाले समय में अभी जैसे स्प्लिट हुआ है, हो सकता है भविष्य में फिर एक दो से एक की फेस वैल्यू पे जाए, जब बड़ी प्राइस का हो जाएगा, गवर्नमेंट को जब लगेगा कि चलो इसमें फिर से स्प्लिट किया जा सकता है, या फिर आने वाले समय में हो सकता है बोनस भी दिया जा सकता है जब बहुत बड़ी प्राइस का स्टॉक हो जाएगा। तो कंपनी की जो कमाई है, कंपनी का जो बिजनेस है, इंटरनेट के माध्यम से व्यवसाय करती है, सब चीज़ ऑनलाइन बुकिंग आप करते हैं, चाहे आप फ्लाइट बुकिंग करें, चाहे आप बस बुकिंग करें, चाहे आप ट्रेन बुकिंग करें, चाहे आप फॉरेन में कहीं जाना चाहते हैं, हॉस्पिटैलिटी की सुविधा लेना चाहते हैं। तो यही कहूँगा कि एक दो स्टेशन यानी पचास किलोमीटर सौ किलोमीटर चलने के लिए अगर आप ले रहे हैं तो तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। लेकिन मैं यही कहूँगा कि ऐसी कंपनियों को आप लॉन्ग टाइम के लिए लें, पाँच वर्ष दस वर्ष, आपको पैसा अच्छा खासा बना के दे के ही जाएंगे। एक साथ बाइंग के लिए मैं कभी नहीं कहता हूँ। मैंने कुछ पिछले वीडियो बनाए थे जिसमें मैंने स्वयं कहा था जो मेरे एसआईपी के स्टॉक्स हैं उनमें IRCTC भी है, और आपको मैं बता दूं इसमें हमें आईपीओ में नहीं मिला था, उसके पश्चात ये डबल पे खुला, उसके बाद फिर ये भागता ही गया। फिर जब 1950 का हाई बना के जब ये पैंडेमिक में गिरावट आई थी तो करीब आठ सवा साढ़े आठ सौ के आसपास, तो उस समय जाहिर सी बात है पूरे मार्केट में बड़ी बड़ी कंपनियां गिरी हुई थी, तो उस समय हिम्मत नहीं हुई एक साथ लेने की, तो उसमें हमने एसआईपी की शुरुआत कर दी थी और आज डेढ़ साल हो गए हैं, ठीक ठाक क्वांटिटी भी हो गई है और उसके पश्चात एवरेज आउट भी अच्छा स्टॉक प्राइस निकल के आ रहा है। तो यही निवेदन करना चाहूँगा कि जो लोग इसमें ख़रीदने की सोच रहे हैं तो वो एसआईपी मोड पे ही ख़रीदें एक एक शेयर। तो इस तरीके से इस कंपनी में आप अपनी रणनीति बनाएं और आप अपने हिसाब से जो लोग निवेशित हैं बिंदास निवेशित रहें। आपके भी सुझावों का स्वागत रहेगा। आपको क्या लगता है इस कंपनी में कोई विचार हो, कोई सुझाव हो, कुछ शेयर करना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।